अपने पास्ट को कैसे छोड़ें? हर इंसान यही पूछता है। यहाँ हर कोई गलती करता है, यही जीवन है। हम सभी गलतियाँ करते हैं। हम में से कुछ बड़ी गलती करते हैं और कुछ छोटी गलतियाँ करते हैं, लेकिन हम सभी गलतियाँ करते हैं। अपनी गलतियों को यह परिभाषित न करने दें कि आप कौन हैं और न उन पर ध्यान दें। उन्हें अतीत में पीछे छोड़ दो, क्योंकि अगर आप गलतियों को देख रहे हैं तो आप जो कर रहे हैं वह यह है कि आप दिमाग के माध्यम से स्मृति को फिर से जोड़ रहे हैं और जाहिर सी बात है आप एक और गलती कर रहे हैं। आप मूल रूप से एक गलती को बार बार दोहराते हैं। यह कुछ ऐसा होता है जो अतीत में हुआ था और इसके साथ किया गया था। आप केवल पीछे सोचकर और उस पर ध्यान केंद्रित करके अपने आप को एक ऐसे अंधेरे में ले जा रहे हैं जहाँ से बाहर आने का रास्ता आपको शायद नहीं मालूम। तो बस आप एक काम कर सकते हैं, आप हर उस गलती के लिए यूनिवर्स से, ईश्वर से माफ़ी मांग सकते हैं। इससे आपके दिल को बड़ा अच्छा भी लगेगा और आप इससे सदा के लिए फ्री हो जाएंगे। अगर आप किसी ऐसी बात को लेकर परेशान हैं जो आपसे पर्सनली जुड़ी है तो आप अपने आप को माफ़ कर सकते हैं, लेकिन जब तक आप उसे एक बुरा एक्सपीरियंस समझकर याद करते रहेंगे तो वो और दुख देगा और हो सकता है आपको आगे भी ना बढ़ने दे। पास्ट की गलतियों को अगर आप बार बार याद करते हैं तो आप अपने आप को एक दोषी की तरह देखने लगते हैं, जिससे आपका मनोबल गिर जाता है। आपके अंदर एक ऐसी भावना पैदा होने लगती है कि आप अच्छे इंसान नहीं हैं, भले ही वो गलती बड़ी हो या गलती छोटी, लेकिन फिर भी होता ऐसा ही है। कुल मिलाकर आप खुश नहीं रह पाते हैं, जो आपके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। आप कैसे भी हालात में हैं पर खुश रहना ज़रूरी है, तभी आप खुशी को अट्रैक्ट कर सकते हैं। अदरवाइज़ आप निराशा को ही आकर्षित करेंगे। अच्छा ये होगा कि आप इसे अभी यहीं पर छोड़ दें। इसे कुछ ऐसा होने दो जैसे कि कोई बुरा सपना हो जो आपने देखा था, और बस आगे बढ़ो, बस इसे जाने दो अब। और अगर मन में फिर भी उठे तो बस उन विचारों को इतना कहो कि मुझे कोई दिलचस्पी नहीं है। जैसे जैसे आप इसे करेंगे ये विचार अपने आप ही गायब होने शुरू हो जाएंगे।
अगर आपको लगता है कि मैं इसे इस तरह नहीं भूल सकता, तो आप एक काम और कर सकते हैं। आप अपनी गलती को एक कागज़ के टुकड़े पर लिख सकते हैं। मुझे आशा है कि आप बहुत ज़्यादा नहीं लिखेंगे और आप उस कागज़ के टुकड़े को जला सकते हैं या उस कागज़ को छोटे छोटे टुकड़ों में फाड़कर कूड़ेदान में फेंक सकते हैं। वैसे जलाना एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। ये इसलिए करना है ताकि आप इसे जान सकें कि आप वास्तव में इसे छोड़ रहे हैं। और प्लीज़ अपने आप को गलतियों से परिभाषित ना करें। वे वह नहीं हैं जो आप हैं। आप जानते हैं कि आप परिपूर्ण हैं और इस संसार के इस अनुभव में हमारे पास अपूर्णताएं हैं, यही सही है। तो तुम्हें पता है, बस आगे बढ़ो।